हेलो दोस्तों, मेरे चैनल LOCO GYAN में आपका स्वागत है। आज हम थ्री फेस लोको में नॉर्मल वर्किंग के दौरान किस ऑक्सिलरी कन्वर्टर पर कौन सा लोड होता है, किस ऑक्सिलरी का, और जब किसी कारण से कोई ऑक्सिलरी कन्वर्टर फेल हो जाता है तब ऑक्सिलरी का जो लोड है बाकी दो ऑक्सिलरी कन्वर्टर उन पर लोड कैसे रहता है, ये हम पढ़ेंगे। तो पहले स्टार्ट करते हैं कि नॉर्मल वर्किंग। अगर नॉर्मल वर्किंग है तो उस समय मैंने बताया था कि ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर एक उस पर किसका लोड रहता है, ओ सी बी वन और टू, तो दो ब्लोअर्स का लोड रहता है ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर एक पर। और ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर दो पर किसका लोड रहता है, तो इसमें रह जाता है दो ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर्स आ गए आपके, ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर नंबर वन और टू। इसके अलावा चार पंप होते हैं, दो तो ट्रांसफार्मर ऑयल पंप आ गए और दो ट्रैक्शन कन्वर्टर ऑयल पंप आ गए। और इसके अलावा जो ट्रैक्शन जो आ गया ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर तीन, इस पर किसका लोड रहेगा, तो दो कंप्रेसर आ जाते हैं, इसके अलावा दो स्क्वेंच ब्लोअर हैं, एक बैटरी चार्जर है। ये तो था कि नॉर्मल वर्किंग के दौरान लोड डिस्ट्रीब्यूशन कैसे रहता है। अब मैं कह रहा हूँ कि कोई ऑक्सिलरी कन्वर्टर है वो फेल हो जाता है, तब क्या होगा, तो किसी ऑक्सिलरी कन्वर्टर के फेल होने पर, अब जैसे मान लेते हैं अब तीन कन्वर्टर होते हैं आपके, एक दो और तीन, ठीक है। तो अगर कोई एक फेल हो जाता है तो जो लोड है ऑक्सिलरीज का वो बाकी दो पर आ जाएगा। तो ये लोड आएगा कैसे, वही हम पढ़ेंगे। तो किसी एक कन्वर्टर के फेल होने पर जो लोड है बाकी दो पर आ जाएगा। इस अवस्था में क्या होता है, जो ऑक्सिलरी मोटर की जो फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज से सैंतीस हर्ट्ज तक कम हो जाती है, ठीक है। तो देखिए अब Load sharing होती कैसे है। अब मैं कह रहा हूँ अगर आपको काउंटिंग पता है, एक के बाद दो है, दो के पास तीन है, तो नॉर्मली सबको पता ही होता है, ठीक है। तो आपकी Load sharing समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए ऑक्सिलरी कन्वर्टर वन अगर एक आइसोलेट हो जाता है तो अब हम, हमको पता है कि जो लोड है या तो दो पर होगा या तो तीन पर होगा। तो Load sharing होती कैसी है, एक छः ब्लोअर्स का लोड किसी एक ऑक्सिलरी में पड़ेगा और जो बाकी रह जाते हैं दो कंप्रेसर, इसके अलावा रह जाते हैं चार पंप और एक बैटरी चार्जर, इसका जो लोड रहेगा वो अलग से किसी ऑक्सिलरी पर रहेगा। लेकिन किसका लोड किस पर रहेगा तो वो देखते हैं। तो एक के आइसोलेट होने पर जो काउंटिंग में सबसे पहले आता है, तो काउंटिंग में सबसे पहले क्या आता है, दो और तीन में, तो दो पहले आता है, तो दो पर क्या होगा, ब्लोअर्स का लोड होगा, जो काउंटिंग में सबसे पहले आएगा उस पर ब्लोअर्स का लोड होगा, और जो बाद में आता है उस पर जो बाकी ऑक्सिलरीज हैं उसका लोड आएगा। देखिए ये लिखा हुआ है ऑक्सिलरी जो लोड होता है ऑक्सिलरी कन्वर्टर दो, तो ये पहले आता है, तो जो ब्लोअर्स है आपके तो दो ब्लोअर्स हैं O C B one two का load, traction motor blower one two का लोड और स्क्वेंज ब्लोअर नंबर वन टू का लोड। तो टोटल सिक्स ऑक्सिलरी का लोड जो काउंटिंग में पहले आता है उस पर जाएगा, और जो बाकी ऑक्सिलरी रह गई है उसका लोड जो एक कन्वर्टर रह गया उस पर जाएगा। तो जैसे main compressor one two, transformer के पंप दो और कन्वर्टर के पंप है दो और बैटरी चार्जर के कम दो लोड है, ये दूसरी ऑक्सिलरीज पर आएगा। इसी तरह अब मैं कह रहा हूँ कि आपका जो मान लेते हैं कि ऑक्सिलरी जो कन्वर्टर है वो दूसरा आइसोलेट हो गया है, तो दो के आइसोलेट होने पर अब क्या लोड आएगा, या तो पहले पर आएगा या तो तीसरे पर आएगा। जो काउंटिंग में सबसे पहले आएगा, तो काउंटिंग में सबसे पहले एक आ रहा है तो क्या आ जाएगा, अब एक पर ब्लोअर्स का लोड आएगा, तो छः ब्लोअर्स का लोड किस पर आएगा, एक पर, और जो तीसरी ऑक्सिलरी है थर्ड, उस पर क्या आएगा, बाकी जो ऑक्सिलरीज हैं उसका लोड आ जाएगा। M C P one two का लोड, ट्रांसफार्मर का पंप और कन्वर्टर के पंप और बैटरी चार्जर। इसी तरह अब अगर ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर एक ये तीन आइसोलेट हो जाता है तब क्या होगा, अब उस केस में लोड आएगा, काउंटिंग में एक पहले आता तो एक पर जो छः ब्लोअर्स हैं उनका लोड पहले आएगा। तो ये छः ब्लोअर्स आ गए, O C B one two, traction motor blower one two, squanch blower number one और टू, और जो दूसरी ऑक्सिलरी रह गई है उस पर बाकी ऑक्सिलरीज का लोड आ जाएगा। M C P one two, transformer और pump two, converter pump two और बैटरी चार्जर एक और दो। तो इस तरह से लोड की शेयरिंग होती है। अभी एक क्वेश्चन और बनता है कि जब किसी कन्वर्टर, कोई कन्वर्टर है वो फेल हो गया है, तब किस कन्वर्टर पर ब्लोअर्स का लोड नहीं जाएगा, तो कौन सी ऐसी ऐसी ऐसा कन्वर्टर है जिस पर ब्लोअर्स का लोड नहीं जाएगा, तो किस पर ब्लोअर्स का लोड नहीं जाएगा, देखिए एक आइसोलेट होने पर ब्लोअर्स का लोड किस पर जाएगा, दो पर। दो आइसोलेट होने पर ब्लोअर्स का लोड किस पर जाएगा, एक पर। अगर तीन आइसोलेट हो जाती है तो ब्लोअर्स का लोड किस पर जाएगा, काउंटिंग में सबसे पहले कौन आता है, वन, तो एक पर। तो अब किस पर ब्लोअर्स का लोड नहीं गया, तो आप देख सकते हैं टिक किस पर बजाय एक एक पर जाएगा या तो दो पर, तो तीन पर कभी भी ब्लोअर्स का लोड नहीं जाएगा। इसी तरह क्वेश्चन आता है कि अगर आ, कोई मतलब कौन सी ऐसा कन्वर्टर है जिस पर पंप का लोड नहीं जाता है, तो कौन सा होगा? देखिए, पंप का लोड किस पर जाएगा? जो काउंटिंग में सबसे बाद में आएगा। दो और तीन में काउंटिंग में लास्ट में कौन सा था? तीन। तो पंप का लोड किस पर जाएगा? तीन पर। दो के आइसोलेट होने पर पंप का लोड किस पर जाएगा? तीन पर। तीन के आइसोलेट होने पर पंप का लोड किस पर जाएगा? दो पर। तो कभी भी जो लोड है वो एक पर, जो ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर एक है उस पर कभी भी लोड नहीं जाएगा। तो ये थी Load sharing. इसके अलावा जो मशीन रूम ब्लोअर है, स्क्वेंच ब्लोअर हैं, ठीक है, ये तो डायरेक्टली ऑन होते हैं, वर्क करते हैं जैसे इनको सप्लाई मिलती है वीसीबी के क्लोज होने पर, मतलब ये इंडिपेंडेंट होते हैं मेन इलेक्ट्रॉनिक्स के। तो इस तरह से जो ऑयल पंप हैं, जो ट्रांसफार्मर के हैं और कन्वर्टर के हैं, ये कंटिन्यूसली वर्क करते रहते हैं during the operation of converter. जब कन्वर्टर काम करता है उस समय ये काम करते रहते हैं। इसके अलावा जो ट्रांस जो ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर्स हैं, ऑयल कूलिंग ब्लोअर है और स्क्वेंच ब्लोअर है, ये एज़ पर द रिक्वायरमेंट काम करते रहते हैं, मतलब जब रिक्वायरमेंट होती है ये तभी काम करते हैं। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा Load sharing होती कैसे जब कोई कन्वर्टर फेल हो जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.